हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे Dal Tadka. Dal Tadka बनाने के लिए हमें एक कटोरी अरहर की Dal चाहिए। एक कटोरी अरहर की Dal के लिए हमें 2 कटोरी पानी कुकर में ऐड करना है। पानी डालने के बाद, क्योंकि हम इसे थोड़े डिफरेंट स्टाइल से बना रहे हैं, इसलिए हमें टमाटर को 2 पीस में कट करके कुकर में डालना है। इसके साथ हमें हरी मिर्ची और थोड़े लहसुन की कलियाँ भी डालेंगे और प्याज हम ऐसे 4 टुकड़ों में कट करके डाल देंगे। इसके साथ जाएगा थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ी सी हल्दी और 2 ड्रॉप्स इसमें हम ऑयल डालेंगे। ऑयल डालने के बाद हम कुकर के ढक्कन को अच्छी तरह से लगा देंगे और 4 सीटी आने तक इसे पकाएंगे। कुकर ठंडा होने के बाद हम इसे एक अलग पतीले में निकाल लेंगे। इसके बाद हम इसका तड़का तैयार करेंगे। तड़का तैयार करने के लिए हमें एक तड़का पैन में ऑयल गरम करना है। मैं सरसों का तेल यूज़ कर रही हूँ। सरसों के तेल में Dal बहुत अच्छी बनती है। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। सरसों का तेल थोड़ा गर्म होने के बाद हम इसमें ज़ीरा, राई, इसमें थोड़ा सा कड़ी पत्ता, सूखी लाल मिर्च और हींग डाल के इसे अच्छे से गर्म करेंगे। थोड़ा पकने के बाद हमें इसका गैस बंद कर देना है और इसमें हम लाल मिर्च पाउडर और गरम मसाला ऐड करेंगे और फिर इस तड़के को हम Dal के ऊपर डाल देंगे। तो हम इस तरह से हम अपनी ढाबा स्टाइल Dal तैयार कर सकते हैं। अब हम इसे सर्व कर लेंगे। ये हमारी ढाबा स्टाइल Dal Tadka तैयार है। एंजॉय।